अच्छा समत, आप क्या कर रहे हैं? सुबह सुबह आप सो के उठे हैं तो क्या कर रहे हैं?
काम
काम कर रहे हैं? कौन सा काम कर रहे हैं?
तैयार होके फेस वॉश मुँह हाथ मेरा बेड को तैयार किया है चोर को तैयार किया है सब कुछ को तैयार किया है कपड़े पहने हैं। उसके बाद
अभी आपने क्या किया है?
आम,
अभी मैं सो के आई हूँ तो आपने क्या काम किया है?
मैंने मैंने पूरी वॉशिंग मशीन को खाली किया। बस ये
आपने पूरे डिश वॉशर को अनलोड किया है, राइट?
हाँ पर हाँ बस ये रह गया।
अच्छा चलो,
ये नहीं कर सकता था इसलिए डिश वॉशर का रीच नहीं था।
ओके गुड, आप बहुत अच्छे बच्चे हो, आपने सारा काम किया है।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो यहाँ पे गुड मॉर्निंग, मेरी सुबह का आगाज़ हुआ था और सुबह सुबह जब उठी मैं नीचे आई तो देखा मेरा बेटा जो था वो डिश वॉशर को अनलोड कर रहा था। सुबह सुबह नहा धो के मुँह हाथ अच्छी तरह से तैयार होके उसने जो है मेरा डिश वॉशर जो है वो अनलोड कर दिया था। बच्चों को ना अपने स्कूल की टाइमिंग के हिसाब से उठने की रूटीन बनी हुई होती है तो वो उसी हिसाब से उठ गया था। मैं थोड़ा लेट उठी थी तो जब मैंने देखा मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई। मैंने ऑलरेडी बच्चों को ना जैसे ही छुट्टियाँ हुई थी तो कह दिया था कि भाई मैं जो है चाहती हूँ कि मैं इन पंद्रह दिनों में उनको कोई ना कोई टास्क सिखाऊँ, तो जो है इससे वो भी खुश रहेंगे और कोई लाइफ लेसन भी सीखेंगे, प्रैक्टिकल काम भी सीखेंगे और इससे मैं भी खुश रहूँगी। तो जैसे ही उसने डिश वॉशर अनलोड किया तो उसने कहा कि मैं आज जो है टोस्ट और जो है एग खाना चाहता हूँ। तो मैंने देखा कि मेरे पास जो है ब्रेड भी ख़त्म हुई हुई थी, दूध भी ख़त्म हुआ हुआ था। साथ ही उसी टाइम जो है ना हम लोग चले गए थे अपने घर के बिल्कुल पास वाली जो है ग्रॉसरी मार्केट से दूध, अंडे और ब्रेड लेने के लिए। रात को टाइम नहीं मिल सका तो फिर रात को नहीं गए थे। बच्चों ने स्कूल भी नहीं जाना था तो हमने कहा कि सुबह सुबह ले आते हैं। तो जब से बच्चों की छुट्टियां स्टार्ट हुई हैं ना तो रूटीन बिल्कुल चेंज हो चुकी है। जो नॉर्मल एक रूटीन होती है, एक रूटीन वाइज हर चीज़ चल रही होती है कि बच्चों को ड्रॉप किया उसके बाद आप अपनी रूटीन के काम करते हैं या डिफरेंट जो भी करना होता है, उससे बिल्कुल जो है ना काम हट चुका है। अब जो है बस दिन की शुरुआत भी जो है ना वो एक फ़िक्स टाइम पे नहीं होती। छुट्टियां हैं तो उस हिसाब से बच्चे कभी लेट उठते हैं, कभी जल्दी उठते हैं। तो मैं भी अपनी छुट्टियां बस सेलिब्रेट कर रही होती हूँ कि बस इन दिनों में कोई रूटीन से तो उठना नहीं होता। तो हमने बस अपनी जो है दूध भी ले लिया था, एग्स भी ले लिए थे और साथ में जो है मेरा बेटा जो था वो देख रहा था कि चॉकलेट्स यहाँ पे पड़ी हुई हैं हलाल वाली या नहीं। हम जो चॉकलेट लेना चाह रहे थे, आइसक्रीम लेना चाह रहे थे, वो यहाँ पे नहीं पड़ी हुई थी। हम लोग योगर्ट लेना चाह रहे थे, फ्रोज़न योगर्ट, वो काफ़ी ज़्यादा मेरे बच्चों को पसंद है, मुझे भी।
तो वो यहाँ पे आज नहीं पड़ी हुई थी फ्रीज़र के अंदर। तो बस फिर उसके बाद हम लोग अपनी जो नेसेसरी चीज़ें थी वो लेके हम मार्केट से जो है वो निकल आए थे और फटाफट क्योंकि हमें आके बनाना था नाश्ता। तो चॉकलेट और आइसक्रीम तो हमें जो अपने फ्लेवर के मुताबिक हलाल तो नहीं मिली थी, लेकिन हमें मिल गया था ये चॉकलेट केक जो कि मग में बन सकता है और ये हलाल था। तो बस फिर घर आने के बाद मैंने अपनी रूटीन से जो अपना एग है बच्चों के लिए जैसा जैसा जिसको जो जो चाहिए था वैसे मैंने उनके लिए नाश्ता बना लिया था। यहाँ पे बेटी के लिए मैंने अपने ब्रेकफास्ट बना लिया था, बेटे के लिए भी बना लिया था। तो मैंने बस सिंपल सा जो है ब्रेकफास्ट बनाया था, एग क्रैक किए थे, उसके अंदर नमक डाला था, थोड़ी सी सुरख मिर्चें डाली थी फ्लेवर के लिए, उसके अंदर थोड़ा सा मैंने अनियन डाला था, मेरे पास कटा हुआ पड़ा हुआ था, मैंने बिल्कुल थोड़ा सा डाला था, लेकिन मेरी बेटी ने उसी टाइम मुझे मना कर दिया कि मुझे अनियन नहीं खाना है, इसके अंदर बिल्कुल सिंपल खाना है। तो फिर बस मैंने जो है ना इसको बस सिंपल ही रहने दिया था और इसको जो है मैंने अपने तवे के ऊपर जो है वो फ्राई कर लिया था। काफ़ी बार मैंने इसको पैन में फ़्राई किया, लेकिन जो मज़ा है ना तवे में फ़्राई करने का वो मुझे बिल्कुल नहीं आता, मुझे पैन पे मज़ा नहीं आता, मुझे तवे में इसको फ़्राई करने का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो बस फिर मैंने इसे तवे पे डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर लिया था और पराठे जितना बड़ा जो है ना मैंने अंडा बना के उसको दे दिया था। ये जो है ना मेरे बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। बच्चों का अपना अपना मूड होता है, जब वो स्कूल जाते हैं तो उनको सिर्फ ओट्स और जो है सीरियल्स पसंद होते हैं, लेकिन जब वो घर पे होते हैं तो फिर देसी नाश्ते चलते हैं। अब देसियों का घर हो तो देसी नाश्ता ना हो ऐसा तो नहीं होता। तो बस फिर यहाँ पे जो है आजकल बच्चों की मर्ज़ी के ब्रेकफास्ट चल रहे हैं। तो बस फिर एग के साथ जो है कॉम्बिनेशन में बच्चों ने कहा था कि हमें जो है ब्रेड टोस्ट करके दें। ये मैंने बिल्कुल ड्राई टोस्ट की थी, बिल्कुल भी इसके ऊपर ऑयल घी बटर कुछ भी नहीं लगाया हुआ, सिर्फ मैंने पैन के ऊपर इसको रखा था और अच्छी तरह से मीडियम आंच पे मैंने इसको टोस्ट कर लिया था। तो बस फिर ये जो है ना क्रिस्पी सी हो गई थी ड्राई रोस्ट। तो अब इसके अंदर मैंने वो जो एग बनाया था ना वो मैंने लगाना शुरू कर दिया था। ब्रेड के अंदर मैंने वो एग के स्लाइसेस जो है ना वो रख दिए थे जो मैंने इससे पहले बनाए थे। इसको रखने के बाद मैंने कहा जी अपनी अपनी मर्ज़ी की सॉसेस मुझे बता दी दें आप लोग, तो मैं वो सॉसेस डाल दूँ। मैंने इसके अंदर जो है सिंपल केचप डाली थी और कोई भी नहीं, बच्चों ने इसी का कहा था, तो फिर मैंने केचप डाल के चीज़ का स्लाइस लगाने के बाद उनको जो है ये सैंडविच बना के इस तरह से दे दिया था। आ, तो बस फिर मैंने इस तरह से उनको सैंडविच बना दिया था और अपने लिए भी ऐसे ही मैंने सैंडविच बना लिया था। और उसके बाद मैंने बना ली थी चाय। चाय बिल्कुल भी मज़े की नहीं बनी थी, पर मेरी मजबूरी है कि मुझे चाय अच्छी नहीं बनानी आती, लेकिन फिर भी मुझे चाय पीने का बहुत शौक़ है तो मैंने बना के पी थी। फिर ये चाय और हस्बैंड को भी दी थी। चलो जी एक पड़ाव हल हुआ, अभी नाश्ता करके पीछे नहीं हटे तो ये देखें जी हमारा पोस्टमैन जो है वो फटाफट घर के सामने आ गया। इसको देख के मैं इतनी खुश हुई, इतनी खुश हुई, मैं आपको बता नहीं सकती, क्योंकि ना जब भी ये आता है ना कोई ना कोई पार्सल लेके आता है, तो जब ये पार्सल लेके आता है ना तो चाहे मैंने ऑर्डर किया हो चाहे किसी और ने किया हो, मुझे बड़ी खुशी होती है पार्सल रिसीव करके। तो वैसे जब बेल बजती है ना तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं दरवाज़ा ना खोलूँ, कोई और खोले। तो जब ये आता है ना तो फिर मेरा दिल करता है सबसे पहले मैं ही दरवाज़ा खोलूँ। तो मैंने दरवाज़ा खोला, मैंने कहा लो जी अनबॉक्सिंग का टाइम आ गया, पता नहीं इसमें से अब क्या निकलेगा। खैर मैंने इसको खोला, फिर उसके बाद अनबॉक्सिंग की, इतना मज़ा आया मुझे इसका। तो बस फिर ये मैंने जब ओपन किया तो इसमें से बस मेरी काम की चीज़ थी वो मैंने ऑर्डर की हुई थी, मेरे कोई हेडफोन थे वो इसके अंदर आए थे। ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕੱਖਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਆਰਡਰ ਕਰੋ ਜਾਂ ਲੱਖਾਂ ਦੀ, ਪਰ ਅਨਬਾਕਸਿੰਗ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ है। तो खैर अनबॉक्सिंग के बाद बैक टू वर्क, यहाँ पे बच्चे कर रहे हैं काम।
अच्छा तो समद आज आप क्या सीख रहे हैं?
How to put dishwasher.
Dish washer कैसे लगाते हैं, कैसे बर्तनों को अरेंज करते हैं? ये तो अरेंज नहीं किया आपने, पहले छोटी प्लेट लगा दी और फिर उसके बाद बड़ी प्लेट लगा दी। पहले बड़ी प्लेट लगाते हैं, उसके बाद पहले बर्तनों को एनालाइज करते हैं, उसके बाद इसको सेट करते हैं। ओके, गुड जॉब समझ।
तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि पंद्रह दिन के अंदर मैं चाहती हूँ कि मैं अपने बच्चों को बहुत सारे टास्क सिखाऊँ, तो मैंने अपने बच्चों को जो है ना डे टू के टास्क सिखाना शुरू कर दिए थे। तो आज के टास्क में शामिल था किचन की सफाई और जो है बर्तनों को अरेंज करना, उनको अपनी जगह पे रखना, कैसे उनको संभालना है, कैसे उनको खुश्क करना है, कैसे चीज़ों को संभालना है, ये सब चीज़ें मैं आज उनको सिखा रही हूँ। तो दोनों बच्चों की मैंने ड्यूटी लगाई है कि एक टाइम के बर्तन अब्दुल समद वॉश करेगा और एक टाइम के बर्तन मारूश फातिमा वॉश करेंगी। तो इस टाइम मारूश की बारी है और शाम को अब्दुल समद की बारी होगी। इस टाइम अब्दुल समद जो है वो डिश वॉशर में बर्तन लगा रहा है और मारूश बर्तन वॉश कर रही है।
رسولي وأتانا ثم يتولاه فريق.
तो यहाँ पे जो है ना इसके बाद मेरी बेटी जो थी वो कुरान पाक पढ़ रही थी और उसके बाद मेरे बेटे ने भी अपना जो है कुरान पाक का लेसन जो है वो पढ़ लिया था। बच्चे ऑनलाइन पढ़ते हैं तो बस इनके पास बैठना पड़ता है, तो इस तरह से ये अपनी जो है ना कुरान क्लास ले रहे थे। तो बस इसी तरह सारे काम करते करते शाम का टाइम हो गया था और शाम को मैंने सोचा कोई लाइट सा स्नैक होना चाहिए। बच्चों ने कहा कि आज हमें जो है बर्गर खाने हैं। मेरे पास कोई पैटी वगैरह रेडी नहीं थी, लेकिन मैंने फ्रिज में झांका, मैं कहा कोई ना कोई चीज़ से निकल ही आएगी जिसके नाल कुछ ना कुछ बन जाएगा। तो मैंने देखा कि फ्रिज में पड़े हुए थे जी chaplikabab, तो मैंने कहा क्यों ना इसको यूज़ करके इनको chaplikabab के बर्गर बना के दिए जाएँ। तो एक अच्छा आइडिया भी आ गया था मेरे दिमाग में। तो मैंने कहा जी आज chaplikabab नाल ही बर्गर बनाए जान दे। तो ये मैंने लास्ट मंथ जो है chaplikabab घर में बना के फ्रीज़ करके रख दिए थे और बिल्कुल लाइट सी इसमें नमक मिर्च डाली थी ताकि जो है किसी भी चीज़ के साथ एडजस्ट हो जाए।
तो जो है मैंने इनको जो है फ्राई के लिए रख दिया था और बस फिर जब ये फ्राई हो गए थे इनको साइड पे निकाल लिया था। इसके दौरान जो है मैंने अपनी सैलड जो थी वो कट करनी शुरू कर दी थी। मैंने इसके ऊपर ढक्कन दे दिया था और हल्की आंच पे इसको कुक किया था ताकि ये जो है ना मुझे रोटी के साथ नहीं खाने थे, ये मुझे खाने थे, ये मुझे डालने थे बन के अंदर। तो उस तरह का ही मैं इनको बनाना चाह रही थी। तो इस वजह से मैंने इनको मीडियम आंच पे जो है वो फ्राई किया था। तो जब ये फ्राई हो गए थे मैंने इनको प्लेट में जो है वो निकाल लिया था और इसके ऊपर मैंने जो है ना वो चीज़ का एक एक स्लाइस जो है वो रख दिया था ताकि जो है वो इसके ऊपर जो है अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। और बस फिर उसके बाद मैंने जो है अपने बंस को भी रेडी कर लिया था। तो मेरे पास मिल्की बंस थे, उनकी एक साइड पे मैंने लगा दी थी केचप और उसके ऊपर मैंने डाल दिया था सैलेड, टमाटो, प्याज और उसके ऊपर मैंने जो है अपना कबाब डाल दिया था और जो चीज़ मैंने डाली थी वो भी डाल दी थी और एक साइड पे मैंने चिली सॉस डाल दी थी और लेटस डाल दिया था और उसके ऊपर मैंने मेयो लगा दी थी। और यहाँ पे हमारा एक स्टाइल का जो है वो बर्गर रेडी हो चुका है। इसके बाद बारी आ चुकी है हमारे सेकंड बर्गर की। इसके अंदर जो है मैंने बॉटम पे जो है वो मेयोनीज़ लगा दी थी और उसके बाद जो है मैंने इसके अंदर जो है इसकी पैटी रख दी थी, यानी कि chaplikabab. और एक साइड पे मैंने इसकी चिली सॉस डाल ली थी। आ, दो तरफ दो डिफरेंट सॉसेज मैंने यूज़ कर ली थी। इसके अंदर मैंने आ, जो है बर्गर पैटी जो है वो रख दी थी जिसके अंदर चीज़ स्लाइस भी लगा हुआ था और उसके ऊपर मैंने जो है ना वो सैलड डाल दी थी। सबसे पहले मैंने क्यूकम्बर्स ले लिए थे। क्यूकम्बर्स के बाद मैंने जो है टमाटो ले लिया था। टमाटो के बाद मैंने जो है इसके ऊपर डाल दिया था, आ, दूसरी साइड पे मैंने डाल दिया था केचप और केचप जो है वो दूसरी बन के ऊपर लगाने के बाद मैंने उसके ऊपर लेटस भी डाल दिया था और जो है एक और जो है पैटी जो है वो मैंने उसके ऊपर रख दी थी। ये Double Patty Burger है। कुछ लोग जो हैं वो बहुत शौक से Double Patty Burger खाते हैं। ये बनाया था मैंने अपने हस्बैंड के लिए, बहुत ही मज़े का टावर बर्गर बना था। तो ये है हमारे टावर बर्गर की लुक, आप देख सकते हैं ये इतना ज़्यादा अच्छा बनता है, इतना ज़्यादा इसमें डबल पैटी होती है। यहाँ पे ऊपर टॉप पे भी एक पैटी होती है, बीच में सैलड होता है और नीचे भी सॉसेज होती हैं, टॉप पे भी सॉसेज होती हैं। तो इसकी जो है ना इसके अंदर डबल पैटी होती है, इसकी खासियत ही है। और इसके साथ मैंने जो है ना चटनी भी रख दी थी क्योंकि chaplikabab का बर्गर था तो फिर साथ चटनी बन होना तो लाजमी है। तो बस इसके अंदर जो है मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसकी पैटी कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही थी और चीज़ इसके अंदर मेल्ट हो रही थी। इसके साथ मैंने फ्राइज़ बना लिए थे कॉम्बिनेशन में और स्वीट चिली सॉस भी डाल ली थी। तो ये बर्गर जो है दूसरा, ये मैंने अपने बच्चों के लिए रेडी किया था। ये सिंगल पैटी बर्गर थे और जो हस्बैंड के लिए बनाया था वो था टावर पैटी बर्गर। वो बहुत ही ज़्यादा मज़े का बर्गर बनता है। chaplikabab के साथ भी बना सकते हैं, वैसे भी आप जो है स्मैश बर्गर के तौर पे भी उसको बना सकते हैं। मैंने जो है आज chaplikabab यूज़ किए थे, तो फिर मैं आपको यही कहूँगी कि इसको कह सकते हैं कि टावर chaplikabab बर्गर।
तो यहाँ पे बच्चों की प्लेट भी रेडी हो रही है और बच्चों ने भी दिन भर में मेरे बहुत सारे काम किए। मैंने उनकी मनपसंद खाना बनाया, बच्चे भी खुश हो गए और मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हो गई। और इस तरह से अब मेरा थर्ड बर्गर भी रेडी हो रहा है। इसी तरह से मैंने अपने सारे बर्गर भी बना लिए थे और रिवॉर्ड के तौर पे मैंने बच्चों को ये भी कहा था कि at the end of the week मैं देखूँगी कौन से बच्चे की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, उसके हिसाब से मैं उसको रिवॉर्ड भी दूँगी। और एवरी डे जो है ना, मैं अपने बच्चों को ये भी कहती हूँ कि अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी तो मैं आपको कुछ ना कुछ जो है वो रिवॉर्ड ज़रूर दिया करूँगी। तो चाहे वो खाने की सूरत में हो, चाहे वो किसी टॉय की सूरत में हो, तो मैं उनको कहती हूँ कि आप अच्छा परफॉर्म करें और फिर आप मुझे बताएं कि आपको क्या खाना है। मैं उनको घर में उसी तरह का कंफर्टिंग माहौल देना चाहती हूँ ताकि बच्चे इंकरेज्ड फील करें
और घर में जो है उनको सुकून फ़ील हो, वो भी काफ़ी हेल्पफुल हों एक दूसरे के लिए। और जो है वो काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं ना वो घर में अपने माहौल से सीखें, क्योंकि पढ़ने के अलावा चीज़ों ये चीज़ें भी सीखना बहुत ज़रूरी है। ये है हमारे बर्गर्स की फ़ाइनल लुक। एक बर्गर जो है मेरे हस्बैंड के लिए तैयार हुआ था और एक मेरे बच्चों के लिए तैयार हुआ था और बाकी के बर्गर जो थे ना वो भी अभी बस रेडी हो रहे हैं साथ साथ, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं साथ साथ ये भी दिखा रही हूँ। बर्गर बहुत मज़े के बने थे। अगर आपके पास भी कहीं ना कहीं किसी कोने खुदरे में chaplikabab छुपे पड़े हैं तो प्लीज़ उनको निकाल के ज़बरदस्त किस्म के बर्गर बनाएं और इन्जॉय करें अपनी फैमिली के साथ। आपको बहुत मज़ा आएगा, आपको बाहर के बर्गर भूल जाएंगे इसके सामने, इतना मज़े का बनेगा।
तो बस फिर शाम के टाइम, मतलब रात के टाइम में जो है मैं चली गई थी अपने हस्बैंड के साथ स्क्रीन पिक करने के लिए। हम लोग ये स्क्रीन जो है हमने कल ऑर्डर की थी ऑफिस वर्क से। ये स्क्रीन है मॉनिटर स्क्रीन, ये मेरे हस्बैंड को अपने ऑफिस के लिए चाहिए होती है, मतलब उनको जो ऑफिस का काम करना होता है तो उसके लिए उनको ये स्क्रीन चाहिए थी। उन्होंने कल ऑर्डर की थी और उन्होंने कहा था कि आप जो है ना ये कल रात को पिक कर लें। तो आज जो है हम लोग डिनर के बाद हम लोग चले गए थे, हमने कहा कि जाके ये स्क्रीन पिक कर लेते हैं। तो हमने ये स्क्रीन पिक कर ली है और अब हम लोग घर की तरफ जा रहे हैं। आई होप आपको मेरा आज का व्लॉग काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया हो तो please don't forget to subscribe, like, share and comment. Thank you so much for watching. Thank you so much.